गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन करते हुए, गुरुदेव को साक्षी मानते हुए आज हम जानेंगे उच्च स्तरीय साधनाओं का तत्व ज्ञान, यानी कि उच्च स्तरीय जो साधनाएं होती हैं, पंचकोशी साधनाएं, जैसे अन्नमय कोश की साधना, प्राणमय कोश की साधना, मनोमय कोश की साधना, इन साधनाओं का महत्व क्या होता है आज हम जानेंगे। हमें शरीर को प्राप्त होने वाले सुख साधनों का निरंतर ध्यान रहता है, उन्हीं प्रयत्नों में सारा समय लगता है, पर जिस आत्मा का ये शरीर एक तुच्छ सा वाहन मात्र है, उसके कल्याण एवं सुख का तनिक भी ध्यान नहीं रहता। कैसे दुख और आश्चर्य की बात है, पौष्टिक भोजन की कंजूसी के कारण शरीर दुबला पतला और पीला पड़कर मरणासन्न स्थिति को पहुंच जाए और कपड़े जेवरों पर बहुत सारा धन खर्च कर दिया जाए तो इसे कोई बुद्धिमानी का कार्य नहीं माना जाएगा। हमारी गतिविधि आज ऐसी ही अबुद्धिमत्तापूर्ण हो गई है। आज हमारी चतुरता इस बात में लगी हुई है कि कितना धन, कितना मान और कितना विलास उपलब्ध कर लिया जाए, पर चौरासी लाख योनियों में भ्रमण करके लाखों करोड़ों वर्ष बाद मनुष्य शरीर प्राप्त करने का जो अलभ्य अवसर हमको प्राप्त हुआ है, उसका सदुपयोग कैसे किया जाए, इस प्रश्न को सुलझाने में सारी चतुरता धूमिल पड़ जाती है। हम बुद्धिमान हैं या मूर्ख हैं, इसका पता उस दिन चलता है जब जीव इस शरीर को छोड़कर आकाश में उड़ रहा होता है। उसे आगे फिर चौरासी लाख योनियों के दुखदायक और शरीर सामने उपस्थित दिखते हैं, जिनमें उसे करोड़ों वर्ष पड़ा रहना पड़ेगा, तब कहीं फिर मनुष्य जन्म का अवसर आएगा जो अभी तुच्छ बातों में गवा दिया। जीव को अपनी इस मूर्खता पर भारी पश्चाताप होता है कि ये सुर दुर्लभ मानव जीवन व्यर्थ ही गवा दिया। शरीर के मोह में पड़कर अनेक दुष्कर्म भी किए, जिनके लिए नारकीय यंत्रणाएं चिरकाल तक सहनी पड़ेंगी। पाप कर्मों के सुख क्षणिक थे, पर उनका दंड तो दीर्घ काल तक सहना पड़ेगा। पश्चाताप की इस आग में इस प्रकार जलने से पूर्व ही यदि थोड़ी सी समझदारी अपना ली जाए तो उसे एक सौभाग्य ही समझना चाहिए। आध्यात्मिक प्रवृत्तियों में मन का लगना वस्तुतः एक महान सौभाग्य ही है, जिसके लिए आज भले ही उपहास सहना पड़े, पर अंततः उसका परिणाम श्रेयकर ही होगा। लोग मौज शौक चाहते हैं, पर चाहने पर भी कितनों को वह मिल पाती है। अधिकांश को तो वह मृग तृष्णा के पीछे भटकने पर भी निराश और असफल ही रहना पड़ता है।
फिर यदि इस छोटी सी ज़िंदगी में कुछ दिन वासना और तृष्णा की आग को विलास और संग्रह के ईंधन से शांत करने में कुछ देर सफलता मिले भी तो उससे बनता भी क्या? बुद्धिमत्ता और दूरदर्शिता की कसौटी तो एक ही है कि हम अपने स्थिर स्वार्थ को समझें, शाश्वत शांति के लिए प्रयत्न करें और आत्मकल्याण की साधना में श्रद्धापूर्वक लग जाएँ। इस मार्ग पर चलते हुए लोक और परलोक दोनों बनते हैं। पारलौकिक शांति तो मिलती ही है, लौकिक सुखों का अभाव भी नहीं रहता। आत्मसुधार, आत्मनिर्माण और आत्म विकास का मार्ग दर्शन ये पत्रिकाएँ अपने जीवन में कई वर्षों से सतत करती रही हैं। सद्विचारों को अपनाने से भावनाओं को विकसित करने और उपासनात्मक साधना का अवलंबन करने का अपना एक सुनिश्चित मिशन इस लंबे समय से चल रहा है। उपासना क्षेत्र में गायत्री का महत्व सर्वोपरि है। प्राचीन काल के समस्त ऋषियों ने गायत्री के आधार पर अपनी योग्य साधनाएँ की थी। भगवान के 24 अवतार हुए थे। उनने भी अपनी उपासना में गायत्री की प्रमुखता रखी है। वाल्मीकि रामायण साक्षी है कि भगवान राम गायत्री की उपासना करते थे। श्रीमद् भागवत से स्पष्ट है कि श्री कृष्ण चंद्र की उपासना का आधार गायत्री था। यज्ञोपवीत धारण के समय प्रत्येक द्विज को गुरु मंत्र के रूप में केवल गायत्री की ही दीक्षा देने का धर्म ग्रंथों में विधान है। भारतीय संस्कृति की ही दीक्षा देने का धर्म ग्रंथों में विधान है। भारतीय संस्कृति की इस आधार भित्ति गायत्री महामंत्र की जानकारी सर्वसाधारण तक पहुंचानी आवश्यक थी। महाभारत के बाद आए हुए अज्ञान अंधकार युग में जो नाना मत मतांतर और संप्रदाय बरसाती मेंढकों की तरह उपज पड़े थे, उनने उपासना के मूल आधार को हटाकर अपना अपना ही सिक्का जमा लिया था और गायत्री को शाप लगी हुई केवल ब्राह्मणों की गुपचुप कान में कहने की, सतयुग में जपने की आदि आशंकाएँ एवं उपेक्षा पैदा करने वाली बातें कहकर एक प्रकार से बहिष्कृत ही कर दिया था। प्रसन्नता की बात है कि भ्रम का वह अंधकार अब हट गया है। प्रारंभिक उपासना के रूप में गायत्री जप का सामान्य विधान अब तक सुविस्तृत किया जाता रहा है, पर उतने से ही पूर्णता के लक्ष्य तक नहीं पहुँचा जा सकता। जब से मनुभूमि की शुद्धि होती है, ज़मीन को जोतने का जो कार्य हल, बैल या ट्रैक्टर के द्वारा संपन्न होता है, वही कार्य मनोभूमि की शुद्धि के लिए माला द्वारा गायत्री के जप से होता है। भूमि की जुताई हो जाने पर उसमें पहला काम होता है कि बीज बोना, दूसरा होता है सींचना, तीसरा खाद देना, निराई गुड़ाई करना और रखवाली करना। इन सब चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। इसी प्रकार जप द्वारा हमारी जब मनोभूमि परिमार्जित हो जाती है तो उसमें पांच संस्कारों की आवश्यकता होती है। इसे ही पंचकोशी या पंचमुखी साधना कहते हैं। कितने ही चित्रों में गायत्री को पांच मुख वाली दिखाया गया है। हमने गायत्री के पांच मुख की पहले ही विवेचना कर चुके हैं, हम वीडियो डाल चुके हैं। जैसे शरीर पर बनियान, कुर्ता, जैकेट, कोट और ओवरकोट एक के ऊपर हम पहन लेते हैं, वैसे ही आत्मा भी पांच आवरण धारण किए हुए है, जिन्हें अन्नमय कोश, मनोमय कोश, प्राणमय कोश, विज्ञानमय कोश और आनंदमय कोश कहते हैं। इन आवरणों को हटाते हुए आत्मा का परमात्मा का साक्षात्कार करना ही योग साधना का लक्ष्य है। जब के बाद अगली भूमिका में प्रत्येक साधक को प्रवेश करना पड़ता है, तब उसके लिए वह panchkoshiyesadhna, पंचमुखी गायत्री की उपासना आवश्यक होती है। ये एक उच्च योग साधना है जो सर्वसाधारण के लिए बाल, वृद्ध, नर नारी, गृही, विरागी सभी के लिए अति सरल होती है और सर्वथा हानि रहित होती है। एक दो घंटा समय लगा सकने वाला कोई भी व्यक्ति इसे बड़ी सरलता पूर्वक अपना सकता है। इस मार्ग पर अग्रसर होते हुए सामान्य स्थिति का व्यक्ति भी अंततः उस स्थिति को पहुंच जाएगा जहां से आत्म साक्षात्कार की स्थिति बिल्कुल निकट आ जाती है। इस panchkoshiyesadhna क्रम को दस भागों में विभाजित किया गया है। इन्हें दस भागों में हम प्राप्त कर सकते हैं। इन्हें दस कक्षा मानना चाहिए। एक वर्ष में एक कक्षा पूर्ण होने का, एक क्लास को पूर्ण करने का, पूरी करने की आशा की गई है, पर धीमे चलने वाले साधकों को इससे अधिक समय भी लग सकता है। जिस प्रकार एक कक्षा उत्तीर्ण करके दूसरी में प्रवेश करने पर पाठ्य पुस्तकें बदल जाती हैं और नए पाठ्यक्रम का अभ्यास करना पड़ता है। जैसे हर क्लास का अपना अलग-अलग कोर्स होता है, उसकी बुक्स अलग-अलग होती है, उसी तरह से हमको हर वर्ष अलग-अलग साधना क्रम अपनाना पड़ता है। दस वर्ष तक यदि कोई व्यक्ति इन्हें अपनाता रह सके तो ये विश्वास पूर्वक कहा जा सकता है कि वह व्यक्ति बाहर से साधारण गृहस्थ जीवन में रहने वाला, सामान्य व्यवसाय करने वाला औसत दर्जे का भले ही दिखाई दे, पर आंतरिक दृष्टि से वह निश्चित रूप से महामानव होगा। अपनी आत्मा में स्वर्गीय शांति का अनुभव करेगा और अपने समीपवर्ती लोगों को अपनी विशेषताओं से पुलकित प्रफुल्लित किए रहेगा। जीवन लक्ष्य प्राप्त करने में भी उसे कुछ विशेष बाधा न रह जाएगी। तो ये है gayatrikipanchkoshyesadhnaओं का रहस्य, panchkoshiyesadhnaओं का महत्व, उसका तत्वज्ञान। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें Mantra siddhi चैनल को।